नमस्ते Dear Viewers, आज के इस video में हम लोग कुछ टर्म्स देखने वाले हैं Magnetic Properties of Matter के रिगार्डिंग। देखिए मेरे प्यारे viewers, magnetic properties of matter में हमें कुछ थ्योरीज पढ़नी है, कुछ क्वांटम थ्योरीज है, कुछ क्लासिकल थ्योरी है, ओके, है ना, जैसे कि लैंजेविन थ्योरी ऑफ डायमैग्नेटिक्स है ना, क्लासिकल थ्योरी है ये भी। पैरामैग्नेटिक का क्लासिकल और क्वांटम थ्योरी पढ़ना है हमें, विशेष थ्योरी पढ़ना है। तो वहाँ पर क्या होगा, कुछ टर्म्स यूज होते हैं, ओके, सो उन टर्म्स को हम लोग क्या करेंगे इस video में डिस्कस करेंगे। ओके, सो सबसे पहला जो टर्म हम लोगों ने लिया है that is Magnetization. Okay मेरे प्यारे व्यूअर्स, Magnetization क्या होता है, या आप इसे Magnetization वेक्टर भी कह सकते हो। ओके, तो ये होता क्या है मेरे प्यारे व्यूअर्स, थोड़ा समझिए। जब हम लोग किसी भी एक मैग्नेटिक मटेरियल को या मैग्नेटिक सबस्टेंस को मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस करते हैं तो होता क्या है कि जो मैग्नेटिक डाइपोल्स है ना, वो एक टॉर्क एक्सपीरियंस करते हैं और मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में अलाइन हो जाते हैं, कुछ इस प्रकार से। मान लीजिए कि ये कोई, अ, मटेरियल है, मैग्नेटिक मटेरियल, आपने क्या किया, इसे मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस कर दिया जो कुछ इस, इस डायरेक्शन में है। ओके, ये मैग्नेटिक फील्ड है, जस्ट इमेजिन। ओके, तो होता क्या है मेरे प्यारे व्यूअर्स, इसमें जो डाइपोल्स होते हैं ना, मैग्नेटिक डाइपोल्स, इन पर कुछ टॉर्क लगता है और ये टॉर्क करता क्या है कि ये डाइपोल्स को मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन कर देता है, कुछ इस प्रकार से मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग ये डाइपोल्स को अलाइन कर देता है जो टॉर्क इस पर लगता है। ओके, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। इसके कारण यहाँ पर कुछ डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस होता है, या आप ऐसा कह सकते हो कुछ net magnetic dipole moment produce होता है। ओके, सो हर एक यूनिट वॉल्यूम में जो total magnetic dipole moment produce होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Magnetization. ओके, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है कि when a magnetic material is placed in a magnetic field, the magnetic dipole experiences a torque and tend to align in the direction of the magnetic field. Okay, हम लोगों ने किसी एक मैग्नेटिक मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस कर दिया, क्या होता है वहां पर कि हमारा जो मैग्नेटिक डाइपोल है वो टॉर्क एक्सपीरियंस करता है, है ना, और फिर मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग अलाइन हो जाता है। ओके, इससे क्या होता है मेरे प्यारे व्यूवर्स, यहाँ पर कुछ नेट डाइपोल मोमेंट प्रोड्यूस होता है। Okay, this produces a net magnetic dipole moment. Okay, so the total magnetic dipole moment per unit volume. Okay, किसी भी यूनिट वॉल्यूम में जो टोटल मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा उसी को हम लोग क्या कहते हैं, Magnetization. जैसा कि लिखा है हम लोगों ने, the total magnetic dipole moment per unit volume of the magnetic material is called magnetization. Okay, जिसको हम लोग कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। सो कैपिटल एम को अगर आप मैथमेटिकली रिप्रेजेंट करना चाहते हो तो आप ऐसे लिख सकते हो, mu M divided by volume. Okay, है ना, क्योंकि म्यू एम जो है यहाँ पर टोटल मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है और वी, अ, यूनिट वॉल्यूम को। ओके, अब चूँकि हम लोग क्या कर रहे हैं, किसी एक पीस को, कोई एक मैग्नेटिक मटेरियल का पीस यूज कर रहे हैं ना मैग्नेटिक फील्ड में रखने के लिए, तो ऑब्वियस सी बात है उस मटेरियल का कुछ लेंथ होगा, उसका कुछ एरिया होगा, है ना, और साथ ही साथ उसका कुछ पोल स्ट्रेंथ भी होगा क्योंकि वो मैग्नेटिक मटेरियल है। तो हम लोग जो है मेरे प्यारे व्यूअर्स इस, इसी फॉर्मूला को कुछ इस प्रकार से भी लिख सकते हैं पोल स्ट्रेंथ के टर्म्स में। अब देखिए, अब चूँकि हमारा जो Magnetization है वो क्या है, म्यू एम बाई वॉल्यूम है। अब चूँकि हमें पता है वॉल्यूम क्या होगा, एरिया इनटू लेंथ। अब जैसे मान लीजिए कि ये कोई मैग्नेटिक मटेरियल है, इसे ही हम लोग मैग्नेटिक फील्ड में रखने वाले हैं, इसका एरिया ए है और इसका जो लेंथ है चलिए उसको एल ले लेते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, एरिया इनटू लेंथ। ओके, साथ ही साथ हमारा ये जो आप देख रहे हैं ना, that is magnetic dipole moment. Okay, इसको हम लोग पोल स्ट्रेंथ इनटू लेंथ से डिफाइन करते हैं, ठीक है। सो हम लोग जो एम है इसको कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं, P L by A L. अब यहाँ से एल और एल आप कैंसिल कर दो तो आपको, अ, Magnetization का वैल्यू मिलेगा pole strength divided by A, जिसकी वजह से हम लोग Magnetization को कुछ इस प्रकार से भी डिफाइन कर सकते हैं कि magnetization can also be defined as the pole strength per unit area. Okay, और साथ ही साथ जो इसका अगर ऐसा यूनिट की बात करें तो इसका ऐसा यूनिट होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर। ओके, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पर लिखा है। The magnetization can also be defined as the pole strength per unit area. Okay, ऐसा यूनिट क्या होता है, वेबर पर मीटर स्क्वायर। ओके, तो आशा आप ये समझ पा रहे होंगे कि Magnetization किसे कहते हैं। जनरली क्या है, आप किसी भी एक मटेरियल को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो, ओके, तो क्या होता है उसमें जो डाइपोल्स होते हैं ना उस पर कुछ टॉर्क अप्लाई होता है, कुछ टॉर्क लगता है, जिसकी वजह से वो डाइपोल्स मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन के अलॉन्ग अलाइन हो जाते हैं। ओके, जिससे क्या होता है, कुछ net magnetic dipole moment produce होता है। ओके, और ये जो total magnetic dipole moment produce होता है हर एक यूनिट वॉल्यूम में, हर एक यूनिट वॉल्यूम में, या यूँ कहिए किसी एक यूनिट वॉल्यूम में जो total magnetic dipole moment produce होता है उसे ही क्या कहते हैं, Magnetization। ओके, अब ये तो बात हुई भैया Magnetization क्या होता है। इसके बाद चलिए बात करते हैं Magnetic Permeability की, कि Magnetic Permeability क्या होता है। देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, Magnetic Permeability जनरली एक रेशियो होता है। ओके, जैसे कि हम लोगों ने डेफिनेशन यहाँ पर लिखा है, कि it is defined as the ratio of magnetic flux density to the intensity of magnetic field, it is denoted by mu. Okay, देखिए हमारा जो Magnetic Permeability है इसे हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं, और ये एक्चुअली में रेशियो होता है किसका किसका, magnetic flux density to the intensity of magnetic field. Okay, जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है, ओके, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी को बी से डिनोट करते हैं। ओके, और जो इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है उसको एच से डिनोट करते हैं। ठीक, बी और एच का रेशियो होता है Magnetic Permeability, जिसे हम लोग म्यू से डिनोट करते हैं। अब चूंकि मेरे प्यारे व्यूवर्स यहाँ पर, अ, बी जो है मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है जो जनरली वेबर में होता है, ओके, और एच जो है आपका, इसे आप कह सकते हो कि ये एम्पियर पर मीटर में होता है। तो जनरली अगर इसके एसआई यूनिट की बात करें Magnetic Permeability की, तो इसको आप ऐसा कह सकते हो कि ये होता है वेबर पर एम्पियर मीटर। आप इसे ऐसे भी, ऐसे भी लिख सकते हो हेनरी पर metre. Okay, so what is magnetic permeability? It is generally a ratio between, या यूं कहिए ratio of magnetic flux density to the intensity of magnetic field, and it is represented by mu. अब वहीं अगर आप magnetic permeability of free space की बात करते हो तो मेरे प्यारे व्यूअर्स फ्री स्पेस के लिए Magnetic Permeability को हम लोग म्यू नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, और ये इक्वल हो जाता है आपका किससे, B naught, that is magnetic flux density in free space, okay, divided by H, कुछ इस प्रकार से हो जाता है। और जनरली इसका जो वैल्यू होता है वो होता है आपका फोर पाई इंटू टेन पे power minus seven henry per metre. Okay, so आशा आप ये समझ पा रहे होंगे कि Magnetic Permeability क्या है। ओके, अब देखिए Magnetic Permeability समझ गए क्या है, magnetic permeability of free space देख लिए। अब बात करते हैं Relative Permeability की। देखिए Relative Permeability क्या है, ये जनरली क्या है, रेशियो होता है किसका किसका, magnetic permeability in the medium to the magnetic permeability in free space. Okay, कहने का अर्थ ये है मेरे प्यारे व्यूअर्स कि जो Relative Permeability है उसे हम लोग म्यू आर से डिनोट करते हैं। ये एक्चुअली रेशियो होता है म्यू बाई म्यू नॉट का, म्यू बाई म्यू नॉट का, अर्थात जो आपका, आप ऐसा कह सकते हैं कि जो Magnetic Permeability है किसी भी एक मीडियम में, कोई भी एक मीडियम में, ओके, और जो Magnetic Permeability है इन फ्री स्पेस, ओके, इन दोनों का रेशियो होता है आपका Relative Permeability, जैसा कि हम लोगों ने लिखा है। It is defined as the ratio of magnetic permeability in the medium to the magnetic permeability in free space. इसे हम लोग म्यू आर से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके, और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है Relative Permeability के रिगार्डिंग। मेरे प्यारे व्यूअर्स, जनरली देखिए अगर Relative Permeability की बात करें तो Relative Permeability जनरली देखिए डिटरमाइन ये करता है कि कोई भी गिवन मैग्नेटिक मटेरियल कितने हद तक मैग्नेटाइज हो जाता है या कितने हद तक मैग्नेटाइज हो सकता है, उसका डिटर्मिनेशन ये Relative Permeability करती है। ओके, सो एक प्रकार से हम लोग एप्लीकेशन कह सकते हैं Relative Permeability का। ओके, क्या कह सकते हैं कि हम लोग, अ, Relative Permeability के लिए, हम लोग Relative Permeability के लिए ऐसा कह सकते हैं कि एक्चुअली ये एक डिग्री डिटरमाइन करता है, है ना, डिग्री ऑफ Magnetization डिटरमाइन करता है कि कोई भी एक मैग्नेटिक मटेरियल को अगर किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखे तो वो कितना मैग्नेटाइज हो सकता है। ओके, चलिए ये तो बात हो गई भाई साहब Magnetic Permeability क्या है, Relative Permeability क्या है। ओके, अब बात करते हैं Magnetic Susceptibility की। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, डायमैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक, ओके, फेरोमैग्नेटिक, हर जगह आपको ये चीज़ देखने को मिलेगा, थ्योरीज में भी देखने को मिलेगा। तो चलिए Magnetic Susceptibility की बात करते हैं। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, मान लीजिए कि यहाँ पर ये, ये जो देख रहे हो आप, ये कोई एक मटेरियल है। कैसा मटेरियल? मैग्नेटिक मटेरियल, जिसे हम लोगों ने कहाँ प्लेस किया है? एक मैग्नेटिक फील्ड में। ओके, एक मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस किया है जिसका इंटेंसिटी एच है। ओके, और मान लेते हैं कि ये जो मैग्नेटिक मटेरियल है ये मैग्नेटाइज हो गया। ओके, और मैग्नेटाइज होने हो गया, और ये जो Magnetization एक्वायर किया उसको चलिए एम मान लेते हैं, कैपिटल एम। तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, ऐसा कहा जाता है, ऐसा माना जाता है कि ये जो Magnetization यहाँ पर एक्वायर कर रहा है ये मैग्नेटिक मटेरियल, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किस पर? एच पर। कि भाई मैग्नेटिक फील्ड का कैसा इंटेंसिटी है ये उस पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर इंटेंसिटी ज़्यादा है तो ये मैग्नेटिक मटेरियल ज़्यादा मैग्नेटाइज होगा, या यूँ कहिए ये जो मटेरियल ये ज़्यादा मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ को एक्वायर करेगा। ओके, सो ये जो एम है Magnetization, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किस पर? इंटेंसिटी इस मैग्नेटिक फील्ड का। तो आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, M is equal to susceptibility H। Okay, ये है susceptibility. ओके, यहाँ पर अब देखिए क्योंकि प्रोपोर्शनैलिटी है तो प्रोपोर्शनैलिटी का सिंबल को हटाने के लिए, रिमूव करने के लिए हमें क्या करना होगा, एक कांस्टेंट का प्रयोग करना होगा। ओके, तो ये जो कांस्टेंट आप देख रहे हो ना, इसी कांस्टेंट को हम लोग कहते हैं Magnetic Susceptibility. क्या कहते हैं? Magnetic Susceptibility. इसे जो है, ये जो Magnetic Susceptibility है, इसे हम लोग कुछ इस प्रकार से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं और इस प्रकार से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, आपकी मर्जी। Okay, so what is Magnetic Susceptibility? तो उसके लिए हमें इसे कुछ ऐसे लिखना होगा, M by H. तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि जो Magnetic Susceptibility है ये एक्चुअली एक रेशियो होता है किसके किसके बीच, magnetization to the magnetic intensity के बीच का रेशियो होता है। कौन? Magnetic susceptibility. ओके, और मेरे प्यारे व्यूअर्स, ये जो Magnetic Susceptibility है, ये जो सिंबल आप देख रहे हो इसी को कहते हैं Magnetic Susceptibility. इसे ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये एक्चुअली में डायमेंशन लेस होता है। क्यों? क्योंकि M क्या है, ये Magnetization है, H क्या है, मैग्नेटिक इंटेंसिटी है, ये दोनों का सेम यूनिट होता है। ओके, दैट्स वाई इसका ना तो कोई यूनिट होता है और ना ही इसका कोई डायमेंशन होता है। Okay, so it is a unitless and dimensionless quantity. So what is magnetic susceptibility? Magnetic susceptibility is actually a ratio between magnetization to the magnetic intensity. Okay, and this is a unitless and dimensionless quantity. तो मेरे प्यारे व्यूअर्स, हम लोगों ने अभी तक देखा कि Magnetization क्या होता है, Magnetic Susceptibility किसे कहते हैं। ओके, साथ ही साथ हम लोगों ने परमेबिलिटी की बात की कि भाई साहब Magnetic Permeability क्या है, Relative Permeability क्या होता है। Okay, permeability for free space की बात की। अब एक छोटा सा रिलेशन देखते हैं किसके किसके बीच। हम लोग एक रिलेशन देखते हैं आपका Relative Permeability म्यू आर और susceptibility के बीच का एक रिलेशन देखते हैं। ओके, एक छोटा सा रिलेशन है। ओके, तो चलिए इस रिलेशन को हम लोग यहां पर ऑब्टेन करते हैं। मेरे प्यारे व्यूअर्स, देखिए जो हमारा B है दैट इज जो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है, ओके, जो H है that is intensity of magnetic field, और जो M है दैट इज Magnetization, इन तीनों के बीच एक रिलेशन होता है, या यूं कहिए ये तीनों जो है एक रिलेशन से रिलेटेड होते हैं, और वो रिलेशन होता है B is equal to mu naught H plus M. Okay, हमारा ये जो थ्री क्वांटिटीज है B, H और M, ये एक्चुअली एक relation B is equal to mu naught H plus M से क्या होते हैं, रिलेटेड होते हैं। ओके, साथ ही साथ हमारा जो ये जो B है ना, B, okay, that is magnetic flux density, इसे हम लोग म्यू एच के फॉर्म में भी लिखते हैं कुछ इस प्रकार से। ओके, सो अगर हम लोग क्या करें, इसको इक्वेशन नंबर वन ले ले, इसको इक्वेशन नंबर टू ले ले और इन दोनों को कंपेयर करते हैं मेरे प्यारे व्यूअर्स, तो हम लोग इसे कुछ ऐसे लिख सकते हैं कि भाई म्यू एच, माफ कीजिएगा, mu H is equal to mu naught H plus M के फॉर्म में लिख सकते हैं इसको। ओके, अब यहाँ देखिए, आप चाहो तो आप इसे ऐसे लिख सकते हो mu H mu naught H plus M. चलिए यहाँ तक तो ठीक है। ओके, ऐसा करते हैं कि बोथ साइड्स को एच से डिवाइड कर देते हैं। जो हमारा एच है that is intensity of magnetic field, उसको बोथ साइड्स क्या करें एच से डिवाइड कर दे, तो हमें इधर क्या मिल जाएगा म्यू, क्योंकि एच और एच कैंसिल हो जाएगा, और इधर हो जाएगा आपका म्यू नॉट ब्रैकेट एच है तो यहाँ पर आपका वन हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका एम बाई एच। ओके, इसे हम लोग कुछ ऐसे भी लिख सकते हैं मेरे प्यारे viewers, mu naught bracket one plus M by H है। ये क्या है, रेशियो है किसका किसका, ये रेशियो है आपका magnetization divided by magnetic intensity, या यूं कहिए इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। तो इसे हम लोग susceptibility के फॉर्म में लिख सकते हैं कुछ इस प्रकार से। ओके, कुछ इस प्रकार से susceptibility के फॉर्म में लिख सकते हैं। That is mu is equal to mu naught one plus X M. Okay, कुछ इस प्रकार से। तो this implies हम लोग इसे ऐसे लिख सकते हैं mu by mu naught is equal to one plus X M. और अब चूंकि ये म्यू बाई म्यू नॉट क्या होता है, Relative Permeability होता है, जिसे हम लोग म्यू आर से रिप्रेजेंट करते हैं, तो म्यू आर क्या हो जाएगा, one plus X M. Okay, so this is the relation between mu R and okay and magnetic susceptibility. Okay, so मेरे प्यारे व्यूअर्स, इस वीडियो में हम लोगों ने एक रिलेशन देखा म्यू आर और Magnetic Susceptibility के बीच का। ओके, साथ ही साथ हम लोगों ने कुछ टर्म्स की भी यहाँ पर चर्चा की, जैसे कि Magnetic Susceptibility. ओके, हम लोगों ने चर्चा किया कि Magnetic Permeability क्या होता है, Relative Permeability क्या होता है। ओके, Magnetization किसे कहते हैं। सो मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी डाउट लगा हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि हम लोग आपका डाउट को क्लियर कर सके। ओके।